क्वेश्चन नंबर 23 आपका यहाँ पे है, कह रहा है कि from an external point P two tangents P A and P B are drawn to the circle with centre O. कह रहा है एक सर्कल आपका है जिसका centre O है, एक एक्सटर्नल point P से PA और PB, आपका PA और PB क्या है, टू tangents ड्रॉ किए गए हैं। और फिर आगे कह रहा है एट point E, यहाँ पे आप point E देख सकते हैं on the circle, a tangent is drawn to intersect P A and P B at C and D. एक और tangent ड्रॉ किया गया है जो कि आपके PA और PB को C और D पॉइंट पे क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है, रिस्पेक्टली। If PA, जो आप देख रहे हैं PA का कह रहा है दे दिया है 10 centimetre, find the perimeter of triangle PCD। PCD, triangle PCD का क्या निकालना है, perimeter निकालना है। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है और बहुत ईजी है, बस एक कॉन्सेप्ट यूज करना है। तो देखते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। तो क्वेश्चन में जो आपका इमेज दिया था यहाँ पे ड्रॉ कर लिया गया है। PA और PB आपका क्या है, tangents हैं जो कि एक एक्सटर्नल point P से ड्रॉ किया गया है। तो वही लिखा गया है because PA and PB are two tangents drawn from an external point P. P से एक एक्सटर्नल पॉइंट है जो कि PA और PB tangent draw किया गया है। तो आपको पता है कि अगर एक एक्सटर्नल पॉइंट से हम कोई भी tangent ड्रॉ करते हैं तो उनका लेंथ आपस में इक्वल होता है, इसलिए PA और PB का लेंथ आपस में इक्वल होगा। और यहाँ पे ध्यान देंगे PA की वैल्यू दे भी रखा है 10 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो क्वेश्चन में जो गिवन है वही लिखा गया है। सिमिलरली जब एक्सटर्नल point P से एक tangent ड्रॉ किए गए हैं दो PA और PB, जब ये आपस में इक्वल है, इसी कॉन्सेप्ट से ये नियम होता है कि एक्सटर्नल पॉइंट से दो अगर tangent हमें किसी एक पॉइंट से ड्रॉ कर रहे हैं तो आपस में इक्वल होता है। तो इसी कॉन्सेप्ट से C एक हो गया एक्सटर्नल पॉइंट, तो CA और CE आपस में इक्वल हो जाएगा। D यहाँ पे एक्सटर्नल पॉइंट हो गया, तो इस तरह से आपका DE और DB, DE और DB भी आपस में क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। इन दोनों को कंबाइन करके इक्वेशन क्या मान लिया गया है, फर्स्ट मान लिया गया, ठीक है। अब देखिए बहुत इजी वे में आपको हम फाइंड क्या करना था, ट्रायंगल PCD का perimeter, PCD। तो perimeter होता है sum of all sides, triangle का perimeter क्या होता है, सम ऑफ ऑल साइड्स। तो PC प्लस PD और CD क्या होगा, PC प्लस CD किसी एक क्रम से लेंगे। तो यहाँ पे मैंने PC plus CD plus PD लिया है, मतलब PC plus CD plus DP एक क्रम से ले लिया गया, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा चेंजिंग करेंगे, ध्यान दीजिएगा। हमने लिया है PC CD DP, तो PC और DP को या PD को ऐसे ही रहने देंगे। CD में दो पार्ट है, CD में दो पार्ट है, हम इस CD को लिख सकते हैं। तो PC यहाँ पे आप देख सकते हैं वैसे ही लिखा गया है PC, ठीक है।
सी डी को दो पार्ट में क्या लिखा गया है, सी ई प्लस डी ई। क्या लिखा गया है, सी ई प्लस डी ई, क्योंकि सी डी में दो पार्ट हैं तो यहाँ पे लिख दिया गया है सी ई और डी ई, सी ई और डी ई, यहाँ पे लिख दिया गया प्लस पी डी वैसे ही है। अब इक्वेशन फर्स्ट का यूज करेंगे, हम जान रहे हैं कि जो सी ई है, सी ई है सी ए के बराबर और आपका जो डी ई है डी बी के बराबर, तो यहाँ पे सी ई के जगह पे क्या रख दिए, सी ई, देखिए सी ई के जगह पे सी ए रख दिए और दूसरा क्या है डी ई, डी ई की जगह पे क्या रख दिए, डी बी रख दिए। अब और प्लस आपका पी डी तो आपका वैसे ही है, ये दोनों सेम है, पहला और लास्ट वाले में कोई चेंजिंग नहीं, सिर्फ सी डी की जगह पे सी ई और डी ई रखा गया है। सी ई इक्वल है आपका सी ए के और डी ई इक्वल है डी बी के, वो रख दिया गया है। ऐसा क्यों रख किया गया है, इसमें लॉजिक है, अभी आप समझ जाएंगे क्यों ऐसा किया गया है। आप ध्यान से देखिए, पी सी प्लस सी ए ये पूरा मिला के पी सी प्लस सी ए मिला के क्या बन गया, PA. और फिर अगला आपका ध्यान से देखेंगे पी डी और D B, D B plus P D मिला के आपका क्या बन गया, ये बन गया PB। क्यों ऐसा किया गया, क्योंकि हमें लेंथ पता था PA का और इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके सिर्फ निकालना था। अब जब P C C A P A हो गया, डी बी और पी डी आपका बी पी हो गया, तो आप यहाँ इक्वेशन में देख सकते हैं PA PB के बराबर है, तो PA प्लस PB के जगह पे भी PA लिख सकते हैं, तो दोनों टेन टेन सेंटीमीटर है, टेन प्लस टेन, तो आपका पैरीमीटर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो ये कॉन्सेप्ट यूज करना था, अच्छे से एक्सप्लेन किया जाता है, थोड़ा सा टाइम लिया जाता है, लेकिन आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ आए तो I hope ये समझ आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you.